नमस्कार मैं कपीश भल्ला और आप देख रहे हैं उद्यपूर खबर उद्यपूर शहर की एक बड़ी जलन समश्या बनती जा रही है जो सबसे ज़्यदा आवश्यक है उसी को आज नेश्टो नाबूत करने के लिए इंसान लग पड़ा है यह वाड नमबर 6 है जहांके पारसद मोदे स्वयम महपूर जी है जीए स्टांक साब और रोड नमबर 6 है अशोक नगर का मामला है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक हरे पेड को धराशाई कर दिया गया है और उसे काट दिया गया है हाला कि यह पेड इस सेत्र में रहने वाले सभी लोगों को मिना भेदवाओ के आक्सिजन देता था अगर वो इस सोच लेता कि आने वाले समय में यह व्यक्ति मेरे को काटने वाला है तो हो सकता है अगर मानव की तरह यह भी द्वेस्ता रखता तो शायद उसे आक्सिजन देना बन कर देता लेकिन किसी प्रकार का भेदवाओ नहीं किया और सभी के समान उसने इनको भी और काटने वालों को भी और जब तक यह कटा तब तक उसने सभी को आक्सिजन दी चलती रही आरी इसके उपर चलती रही सब कुछ प्रकार की इसने यातना सही लेकिन उस समय भी उस काटने वाले को भी दी लेकिन इस पेड़ को आज आखिरकार काट दिया गया है जब हमने इस पेड़ को इस मार्क से गुजरते हुए इस तरीके के हालात में देखा तो हमने भी वहाँ पर यह जानकरी जूटाना चाहा कि आखिरकार वो माहन सक्स कोन है जहां पर बरसात के दोर में हर सामाजिक संगटन, धार्मिक संगटन, सेक्षनिक संगटन यहां तक क हर मानव यह कह रहा है कि पेड़ लगाओ, पोदे फ्री में बाट रहे हैं, फ्री में दे रहे हैं, कई लोग यहां पर शेहर के अंदर अलग अलग जगे पर प्रतिग्या ले रहे हैं, सपत ले रहे हैं कि अब हम हरित करांती के नाम पर शेहर को हरा बरा कर देंगे, लेकिन का होच बार-बार सती ग्रस्त हो रहा था बस इसी बात को मद्दे नजर रखते वे हाला कि वे लोग के रहे हैं कि निगम में सिकायद करकर पेड़ कटाया लेकिन हमने जब निगम के जिम्बेदार अधिकारी नरेंदर जी स्रीमाली से बात की तो उन्होंने इस बात से साफ इ नहीं की नपेड काटा है फिर यहां पर सबसे बड़ा सवाल बनता है जो लोग इस सेतर में रहते हैं वे कह रहे हैं कि निगम ने काटा और निगम के जिम्मेदार कह रहे हैं हमने नहीं काटा तो आखिरकार वो निगम की सकल में कौन लोग यहां पर आ गए और उन्होंने इस पेड को यहां से काट कर खत्म कर दिया उसकी खत्या कर दी अब आप ही सुनिये कि यहां पर जिन सक्स ने बात कही कि निगम ने काटा तो उसका सवाल जवाब भी अब निगम ही दे सकता है कि जब उन्होंने काटा ही नहीं तो यह सक्स आखिरकार क्यों उनका नाम ले रही किसी ने कटवाया? पता नहीं. क्यों? ती पूछ रहा था. वो तो अब वो ही काट के गए? पेशिल से जान आते है महीं से. निगम से? निगम से मैंने पूछा, वो तो बिल्कुल मना कर रहा है. निगम से मैंने पूछा, मैंने पेड़ा आपने काटा गया है. आत्वा माशोक इदर आ गया था यूँ? वो तो अभी भी पेड़ तो है, जड़े तो निकली नहीं? वो तो काट के ले जाएंगे नहीं है. उन्होंने काटा तो कातेंगे यह ना, अब यह पता नुक्सान है, हर्चे मैंने होच्टी कराना पड़ी रहा है. अच्छा. पानी अंदर पानी तो यह पैसी नुक्सान दो काटा नहीं है, आखाल आइंगे वापा साथ. निगम वाले मना कर रहे है, वह साफ मना कर रहा है, ऋरेंदर जी स्रीमाली मैंने भी पोन के आया, उनको मैंनने काटवाया, चाल मैंने बहुत और पेड़ गट वाया, कि नहीं है, रहें थे खालता है वो तो इसी डालना है आपको केसे मतलब काटने से क्या हुआ काटने के नी देते ना हमारे यहां सब्सक्राइब नी देते पर अब घर का नुक्सान केसे पारे बोलो आप ही बोलो लेकिन बात यह ओरी कि पेड़ भी है तो जड़ तो है पत्तों से नुकसान तो हो नी दाता वह आपकी बात सही है तो इससे हो रहा है अब अराम चा जो जाई इसकी जड़े अंदरश का अड़ो बहुता हो पानी लीक हो गए वह इतमें मेक हो जाता हम छे मैंने वापस खाली कर गया कारिकर बुला के रपेरिंग कर आँ बदला हर छे मैंना यह हम को करना परता है निता पानी मिना करें गया हम थे उब भांध बाथ इस सब्सक्राइब कर दो पाने के जड़े अपा इंड व जब हमने इस मसले पर टेलिफोनिक निगम के जिम्मेदार एडिकारी नरेंदर जी सिरिमाली से बात की तो आखिरकार पेड को काटने के संधर्प को लेकर उन्होंने क्या कुछ कहा अब आप वह भी सुन लीजिए पता करना पड़ेगा है और बड़ा हरा पेड़ था और पूरा पेड़ काट दिया यहां पर आपका निगम का नाम ले निगम का विबाग आयता और काटा है कि मैं यू कि रहा हूं कि मेरे निगम की जो एक टीम चलती है वह आज आपके यह जो का शुड़ चुड़ाया है अपना चेथ यह रूट है इसमें भी केवल चंगई का काम कर रहे हैं पेड काटने का काम तो मैं करता ही जी ठीक निरिए भी आपने यू है को आपने तो काट मैं जो तो आपको शंग्यान में दिला रहा हो आप लिकम का नाम ले रहे इदर के लोग यह के रहए हैं अजया है मैं मान दिया मालो कोई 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 बुला कर रहर के जो का हम तर निगम के उसका तो इसका तो इलाज अपने पास है नहीं सब्सक्त कि अपनी टीम निक यह 101% क झाल